पता है पिछले फटेशन में हमारा पूरा परिवार मच्चुटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाय धेड़ सारे स्टीम मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राईज और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्यूम के डिशिस थे मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्यूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारे लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जाना सब की किसमत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग ये कोई नहीं बात नहीं है पर सीन्यों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरीमान से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरीमान भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया देखो मजाग मत करो मैं वहाँ गया तुम्हें जरूर सबसे बड़ी मश्री पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नोबिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है? कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड? डोरेमोन, अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ? मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मचली पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तोर पार उस मचली का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मचली से भी बड़ी मचली पकड़ कर दिखाने की चिनौती दी है अरे वो डिंगे मारता रहा और मैं सुनता रहा वैसे अगर मैं चाहूं तो उससे भी बड़ी मचली पकड़ सकता हूँ समझे पर क्या है मेरे पास वक्त नहीं है अब ग्योरे मोन तुम मेरी बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती क्या से दी डाट यह नजदी की एक पिश पॉंड है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नुबिता बड़ी मच्णियां सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा मेरे पास जील और नदी तोनों है डाट क्या सच्मी ज़रा एक मिनच रुकिए मैं आपको अब ही दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज माउंटें स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ डाट स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेचर फिशेक्स जो कुछी देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाट, अब आप भी तयार हो जाए अब जादें पीजी डाट हाँ, पर मुझे फिशिंग के लिए तयार होने की क्या जरूरत है अब आप अपने चूते पहन लीजिए आप तयार है स्मॉल लाइट समझ गया तुमने डाट को चोटा कर दिया दा कि वो मिनियेचर माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो, ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ, मुझे ज़रा आराम से नीचे उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी, पर यहां तो अरे, ओ, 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 फेट सारी मचलिया हैं, वहाँ तुमने देखा डाट कितने खुश है जोरी मॉन, तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे हैं ना? सीरीज के बारे में, ओ, हाँ नो बिता कैस का मतलब यह है? कि अलग-अलग तरह के बाहार होते हैं? तुमने सही कहा ओ, अच्छा, किस तरह की? बताव ना, जोरी मॉन रॉक लाइंबिंग प्रैक्स के लिए रॉकी माउंटेन होते हैं स्कीन तो बर्फ के स्लोफ पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेन्स पर जाते हैं सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेन्स होते हैं और कई तरह के माउंटेंज होते हैं सुनो डोरीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या कोई मश्रूम का माउंटेंज भी होता है? हाँ, होता है सच में? कहो तुम्हें, मुझे दीफना है यहां तुम्हें मश्रूम्स मिलेंगे अब तुम क्या करोगी? अच्छा सुनो नोबिता, मैं तुम्हें बताता हूँ पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेडने होंगे इस तरहां और फिर हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है मिनियेचर सान लॉंचर और एक ट्यूब में बादल तुम इनकी साथ क्या करोगी? थोड़ा सा सबर करो यह देखो सब तयार है नोबिता, अब हम लॉंच करने वाले हैं सन अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश और फिर तुम देख्या नोबिता करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुगने शुरू हो जाएंगे जोड़ी मोल, क्या मैं शिजू को और बागी दोस्तों को बुला लाओं? हाँ जरूर बुला लो में उने लिया दा हूँ क्या हमसाओः? अधिन मश्रूम्स तोड़कर खा सकते हैं, मुझे तो यकीन है नहीं हो रहा, नोबिता. मैं सच कह रहा हूँ. आओ, तुम खुद ही देख लो. अरे, नोबिता, देले चलो, मैं चलता है. देले चलो. हे, नोबिता, शिजुका, तुम दोनों कहा जा रहे हो? क्या सच मुझे नोबिता, मैं भी आना चाहता हूँ. हलो, आउंटी. हलो, आउंटी. हलो, बेटा. डोरे बोन. हमें बताओ, मश्रूम्स कहा पर है? चलो, हम शरू हो जाएं. हमें इस माउंटेन पर जाना है. अब तुम सब पहन लो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स. देखो, शिजुका, मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला. हें नोबिता, देखो, यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स हैं. शिजुका, आउं बहाँ जाकर देखते हैं. अच्छा, ठीक है, जड़ा में ले रुको तो सही. जुल्दिया. बढ़िया लगता है. हमारे यहाँ सारा समान अच्छी मौलिटी का होता है. यह निजए आपका समान. शुक्रिया. आईए मैडम, चार क्रोकेट्स. ठाइक्च्यू मैडम, आज मश्रूम्स बहुत सस्ते दिख रहे हैं और बहुत बढ़िया भी हैं. आप लेना चाहेंगी? आट हाजार रुपए? यह तो बहुत वाजिब दाम है मैडम, आप खरीद लो. आप, क्यूं नहीं, यह हैं तो बहुत ही सस्ते, पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी. चलती हूँ. वा, देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला, यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स हैं, पर मेरा बासकर तो फॉल हो गया है. देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ. मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका, और मश्रूम्स के लिए हम यहाँ फिर दोबारा आ जाएंगे. चीक है. मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए. अच्छा एडिया है. एक दिन मैं तब तक मश्रूम्स खाऊंगी, जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं. पर अगर कीमतें यूँ ही बढ़ती रही तो. अरे, शिजुका और बाकी साब आगे तक गए नहीं? अरे, ये क्या? ये खुश्पू, क्या ये मश्रूम्स की खुश्पू है? ये खुश्पू तो उपर से आ रही है. तहीं मैं सपना तो नहीं देख रही. ये कैसे हो सकता है? मुझे जल्दी से चल कर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए. मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं. वाँ, मज़ा आ गया. क्या खुश्पू है? रंग भी बढ़िया है. बहुत टेस्टी है. अदे वाँ, मज़ा आ गया. तु मिति जल्दी में मत खाऊनो पिता. आउच, छोड़ो ना यार, खारें से दूँ. ये अब तयार नहीं हुआ है, जियार. अब सब्र करो. चलो, अब वापस चलते हैं. अब ठीक है, इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा. इतने सारे मश्रूम्स देखकर, मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी. बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइज के हो जाएंगे. अच्छा अँटी, अब हम लोग घर जा रहे हैं. अच्छा, हम जा रहे हैं. दोबारा आना. तुम दोनों का शुक्रिया. फिर मिलेंगे. जर मन करें, आ जाना. जोडी मोन, क्या डाट ने कोई मश्ली पकड़ी होगी? आव देखते हैं. हे सुनियो. हाइ जियान, हाइ शिजूका. तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो? जरा इन्हें तो देखो. अच्छा, तो ये मामूली मश्रूम्स हैं. हे बेबाकूफ, क्या ये तुम्हें मामूली क्वालिटी के लगते हैं? हाइ, मतलब ये अच्छी क्वालिटी के हैं? हाँ, बिल्कुल. हम इन मश्रूम्स को मच्छ उटा के माउंटेन से लाए हैं. क्यों, शिजूका, ठीक हाना? हाँ, जी, आन, तुम बिल्कुल ठीक ही कह रहे हो. फिर मिलते हैं सुनियो. अच्छा तो हम चलते हैं. चाहो तो एक लेलो सुनियो. हाँ. लगील नहीं होता. मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ, पर इतनी सारी मचलिया मैंने पहले कभी नहीं पगड़ी. ये तो बहुत अच्छी बात है. ये तो सब डोरेमोन का कमाल है. अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा. हाँ, डैज, आउ मॉम के लिए भी ले चलते हैं. हाँ, अच्छा इडिया है. हमारे लिए भी. अरे सुनती हो. कहिए, मॉम. डिनर का वक्त हो गया है. अरे, पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यो रहे हैं? ये बेखो. ये सब क्या है, मुझे तंग मत करो, मैं बहुत बिजी हूँ. ये, ये तो. ये है मश्रूम और मचलिया. हाँ, अरे, ये कैसे हो सकता है? मॉम, मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप, ठीक है? और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूम्स. ग्रिल्ड मश्रूम्स और ग्रिल्ड फिश, ठीक है न? नहीं, ये नहीं हो सकता. ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये बिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकड़ा है नहीं नहीं आप इतनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बेकुल